हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। अब तक दोस्तों आप लोगों को ये तो पता चल चुका होगा CISF head constable ministerial पुरानी वाली भर्ती की रिटन एग्जाम कब होगा। आप लोगों के जब से ये नोटिस आए तब से काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे थे कि इसका वेबसाइट पर शेड्यूल क्यों नहीं है, आखिर में वेबसाइट पर शेड्यूल आएगा कि नहीं। और दोस्तों काफ़ी बड़ी खुशखबरी ये है कि आपकी रिक्रूटमेंट की प्रोसेस बिल्कुल सुचारू रूप से स्टार्ट हो चुका है, अब कोई बाधा नहीं है। डेफिनेटली परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। एडमिट कार्ड कब आएंगे ये भी मैं इसी वीडियो में साझा करूंगा। और आप लोगों की सबसे खास बात, कंपटीशन कितना इसमें देखने को मिलेंगे, कितना दोस्तों रिटन एग्जाम के बाद आप लोगों के कटाप जा सकते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप मैं इन्फॉर्म करने वाला हूं। तो बने रहिए दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन सटीक और ऑथेंटिक मिलती रहे। सबसे पहले डाउट यही मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि ऑफिशियल वेबसाइट पर शेड्यूल क्यों नहीं, आखिर में वेबसाइट पर शेड्यूल आएगा कि नहीं। देखिए दोस्तों, CISF की शेड्यूल जो है सर्कुलर ही अक्सर देखने के लिए मिलते हैं। CISF head constable ministerial नई वाली भर्ती के फिजिकल की सर्कुलर नोटिस आया था डायरेक्ट आपके, फिर उसके बाद एडमिट कार्ड आए, फिर उसके बाद आप लोगों ने देखा फिजिकल भी चल रहे हैं। आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं इसका ऑफिशियल साइट पर नोटिस आए, ये फिक्स नहीं है लेकिन ये ऑफिशियल ही है। आप लोगों के 100% परीक्षा मार्च में 11 मार्च, 12 मार्च और 19 मार्च को कंडक्ट कराए जाएंगे, इसमें डाउट वाली कोई बात ही नहीं। अब सवाल ये होता है कि कितना कंपटीशन इसमें देखने के लिए मिलेंगे। समझिएगा 3,03,000 कैंडिडेट इसमें रिटन एग्जाम में भाग लेने वाले हैं। और किसी भी भर्ती परीक्षा हो दोस्तों, चाहे आप लोगों ने देखा होगा परसेंटेज केवल पैंसठ परसेंट सत्तर परसेंट ही अटेंडेंस लगते हैं। हालांकि इसमें दोस्तों करीब पचास परसेंट भी अटेंडेंस लग जाए वो बड़ी बात होगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, अगर मैक्सिमम जो चलता है अक्सर परीक्षाओं में वही परसेंटेज माना जाए पैंसठ परसेंट, तो भी आप लोग देख सकते हो एक लाख छियानवे हज़ार के समथिंग कैंडिडेट ही केवल इसमें अपीयर होंगे। इसके अलावा दोस्तों इसके बाद आपके टाइपिंग टेस्ट होंगे, उसमें भी कुछ कैंडिडेट मैक्सिमम छटेंगे। ओवरऑल दोस्तों कट ऑफ ज़्यादा हाई नहीं जाएगी। इसके बारे में मैं एक स्पेशल वीडियोस के माध्यम से पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन दूंगा कि किस कैटेगरी में कितना कंपटीशन देखने को मिलेंगे। या ये सब दोस्तों एडमिट कार्ड करीब 25 दिन 20 दिन पहले ही जारी करेगा। उम्मीद है कि आपके 20 फरवरी तक एडमिट कार्ड आना शुरू हो जाएंगे। इसके बारे में कोई और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे।